मैं बहुत एक्साइटेड हूँ क्योंकि आज हमारा आम तोड़ा जाएगा यह हमारा आम का प्लैंट है और यह हमारे माताजरानी का मंदिर का पुजारी जी सतर असी साल उनका है फिर भी वह बहुत इनरजी टिक है वो खुद बोले है कि ठीक है मैं तोड़ दूँगी और यह देखिए आम एक के बाद एक तोड़ के नीचे गिरा रहे हैं वो इतना एक्सपार्ट है कि एक भी राम फटने रहा है वो बहुत एक्सपार्ट है हस्मेंट आगे जूडिया जाली वाली लेकर लेकिन उसका कोई जरूरत नहीं हुआ वो इतना टार्गेट करके आम तोड़ है तो बहुआन का देन समझ के वो तोड़ तोड़ के ले जाते हैं श鬼 मंदिर के तरह पहले से तोड़ लिया और अगे एक तुफान भी आने वला है ये भी अकमा कारण है और आदा तो हम लों मन्दिर में दे देंगे और आदा बांट देंगे क्योंकि हमारे घर में खाने महले कोई नहीं है बच्चे नहीं है कि चबा लेंगे वो तो सब बड़े हैं तो फ्रेंड से मैं बहुत एक्साइटेड हूँ क्यूंकि आज हमारा आम तोड़ा जाएगा यह हमारा आम का प्लैंट है और यह हमारे माताजरानी का मंदिर का पुजारी जी सतर असी साल उनका है फिर भी वो बहुत इनरजी टिक है वो खुद बोले है कि ठीक है मैं तोड़ दूँगी और यह देखिए आम एक के बाद तोड़ के नीचे गिरा रहे हैं वो इतना एक्सपार्ट है कि एक भी राम फट नहीं रहा है वो बहुत एक्सपार्ट है हस्मेंट आगे जूडिया जाली वाली लेकर लेकिन उसका कोई जरूरत नहीं वह वो इतना टार्गेट करके आम तोड़ रहे है कि बस वो नीचे गिरते ही लुड़क रहा है देखिए कितना हराम से वो आम कहरे काम को नीचे गिरा रहा है यह आम का प्लैंट हम लोग का मंदिर में सटा हुआ है तो भ आगे एक तुफान भी आने वाला है यह भी एक कारण है और आदा तो हम लोग मंदिर में दे देंगे और आदा बांट देंगे क्योंकि हमारे घर में खाने वाले कोई नहीं है बच्चे नहीं है कि चबा लेंगे वो तो सब बड़े बड़े